दोस्तों ये जो वीडियो है ये गूगल एडवर्ड सीरीज का Part 2 वीडियो है। और दोस्तों इस video में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने वीडियो को गूगल एडवर्ड पे कैसे प्रमोट कर सकते हैं, आप अपने वीडियो का कैंपेन क्रिएट कैसे कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं, आप भी सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरे ध्यान से देखते रहिए। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोग को बोलना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे अपने वीडियो को गूगल एडवर्ड पे प्रमोट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले गूगल एडवर्ड अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, जिसका दूसरा नाम google ads भी है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप न्यू अकाउंट क्रिएट करते हैं, यानी फर्स्ट बार अगर आप गूगल एडवर्ड पे अकाउंट क्रिएट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो हजार रुपए का बेनिफिट हो जाएगा, यानी फायदा हो जाएगा। तो आपको दो हजार का फायदा कैसे लेना है इस पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर आपको I card और वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं और दो हजार रुपए का फायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कि आप अपने वीडियो को गूगल एडवर्ड पे प्रमोट कैसे कर पाएंगे और उस पे कैंपेन क्रिएट कैसे कर पाएंगे। तो दोस्तों जितना भी प्रोसेस होगा वो सारा मैं स्मार्टफोन के थ्रू ही बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों मेरे पास लैपटॉप नहीं है, मैं जो भी करता हूं सारा स्मार्टफोन से ही करता हूं। तो अगर आप भी एक स्मार्टफोन यूजर हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को डेफिनेटली एक बार जरूर देखिए, क्योंकि दोस्तों जितना भी प्रोसेस होगा वो सारा मैं स्मार्टफोन से ही करूंगा और आप लोग को भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपको ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं the smart series YouTube channel. तो चलिए फिर से कुछ नया ट्राई करते हैं। और दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोग को एक बात और बोलना चाहता हूं कि दोस्तों अगर आप भी बहुत ही ज्यादा बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल के अंदर और आपका जो चैनल है ग्रो नहीं हो पा रहा है, आपका जो फोर थाउजेंड आवर का वॉच टाइम होता है वो भी पूरा नहीं हो रहा है, तो दोस्तों मैं एक ऐसे ट्रिक के बारे में जानता हूं जो कि मैं अगर आप लोग को बताऊंगा तो आप गूगल एडवर्ड को यूज करके अपने चैनल का फोर थाउजेंड का जो वॉच टाइम होता है उसको आप पूरा कर पाएंगे। और यहाँ पे आप जान सकते हैं कि गूगल एडवर्ड में जो भी आप वीडियो को प्रमोट करेंगे वहां पे वॉच टाइम नहीं काउंट होता है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को एक ऐसे ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसको अगर आप यूज करेंगे तो अगर आप अपने वीडियो को गूगल एडवर्ड पे प्रमोट करेंगे तो आपका जो वॉच टाइम है वो भी पूरा हो जाएगा और उसके बाद आप अपने चैनल को मोनेटाइज भी कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आपको नीचे कमेंट करके बताना है और साथ में आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि दोस्तों जैसे मैं उस वीडियो को अपलोड करूंगा इस चैनल पे आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और आप उस वीडियो को देखकर अपने चैनल का जो वॉच टाइम होता है वो पूरा कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए मैं आप लोग को प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूं कि आप अपने वीडियो का कैंपेन कैसे क्रिएट कर पाएंगे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की ओर। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने गूगल एडवर्ड के अंदर अपने वीडियो का कैंपेन कैसे क्रिएट कर पाएंगे ये मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और दोस्तों मैं यहाँ पे अपने गूगल एडवर्ड अकाउंट को लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको आगे क्या करना है। और दोस्तों आपको पूरे ध्यान से आपको वीडियो को देखना, आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप एक भी स्टेप को स्किप कर देंगे, नहीं देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा और आपका जो वीडियो है यहाँ पे रन नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो दोस्तों जैसा आप यहाँ पे अपने गूगल एडवर्ड अकाउंट को लॉगिन कर लेते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। और दोस्तों अगर आपका इस तरीके का इंटरफेस नहीं आ रहा है तो दोस्तों आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं जिस पे मैंने आप लोग को बताया कि आप गूगल एडवर्ड अकाउंट कैसे क्रिएट कर पाएंगे। उसमें मैंने आपको बताया कि आप इस तरीके का इंटरफेस आप अपने फ़ोन में कैसे ला पाएंगे, तो आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। तो और तो अगर आपका कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है वीडियो कैंपेन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर से एक नया इंटरफेस आ जाएगा। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक नया इंटरफेस आ जाता है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट ये कैंपेन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे ध्यान दे पा रहे होंगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक वीडियो कैंपेन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको सिंपली इसको सेलेक्ट कर लेना है। और नीचे आपको यहाँ पे कस्टम वीडियो कैंपेन का ऑप्शन मिलता है, आपको इसे पे रहने देना है। और नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसा आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं फिर से यहाँ पे एक नया इंटरफेस आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं जो आपको बताऊंगा इसको आपको पूरे ध्यान से देखना है, इसी को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा भी मिस्टेक कर देंगे तो आपका जो कैंपेन है यहाँ पे रन नहीं हो पाएगा और आपका जो वीडियो है यहाँ पे प्रमोट नहीं हो पाएगा अगर आप गूगल एडवर्ड पे प्रमोट करना चाहते हैं तो। इसलिए दोस्तों आपको इस जो आप मैं यहाँ पे आप लोगों को बताऊंगा इसको आपको पूरे ध्यान से देखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है ये मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझाता हूँ। अगर दोस्तों कहीं पे भी अगर कोई भी स्टेप आपको समझ में नहीं आता है तो दोस्तों आपको ज़रूर कमेंट करके पूछ लेना है। अगर आप यहाँ पे नहीं कमेंट करके पूछेंगे, अपना डाउट क्लियर नहीं करेंगे तो यहाँ पे आप फंस जाएंगे। इसलिए दोस्तों आपको कोई भी अगर डाउट रह जाता है, कोई भी सवाल आपको करना है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कैंपेन नेम। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या एंटर करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपने वीडियो का टाइटल एंटर करना है। जी हाँ दोस्तों, आप जो भी वीडियो यहाँ पे प्रमोट करना चाहते हैं उसी वीडियो का टाइटल यहाँ पे आपको चिपका देना है। तो दोस्तों क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको। तो दोस्तों वहाँ पे आपको क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे अपने वीडियो का टाइटल यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ सिंपली कॉपी कर लेता हूँ और फिर से यहाँ पे आपको उसी पेज में आ जाना है और यहाँ पे आपको जो ऑप्शन मिल रहा था कैंपेन नेम, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको अपने टाइटल को पेस्ट कर देना है। तो मैं यहाँ से पेस्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने टाइटल को पेस्ट कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है बजट का। दोस्तों आप यहाँ पे अपने वीडियो को कितना पैसा खर्च करना चाहते हैं, यानी आप अगर अपने वीडियो को प्रमोट करना चाहते हैं गूगल एडवर्ड पे तो यहाँ पे आप कितना पैसा खर्च करना चाहते हैं यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है।
तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, एक आपको डेली का ऑप्शन मिलता है और एक मिलता है आपको टोटल का। तो दोस्तों यहाँ पे आपको टोटल पे ही सेलेक्ट रहने देना है और आप यहाँ पे जितना खर्च करना चाहते हैं यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ से 500 एंटर कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टाइम सेट करना है। तो दोस्तों स्टार्ट टाइम तो ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा और यहाँ पे आपको एंड टाइम सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बोलना चाहता हूँ कि कम से कम आप दो सप्ताह का यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज चौदह तारीख है तो मैं यहाँ से अट्ठाईस तारीख को सेलेक्ट कर लेता हूँ, यानी अट्ठाईस दिसंबर तक। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे फिफ्टीन डेज हो गया है और यहाँ पे डेली जो यहाँ पे आपका जो खर्च होगा, आपके बजट से जितना भी खर्च होगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी थ्री रुपीज़ यहाँ पे पर डे यहाँ पे खर्च होगा। तो आप उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ऊपर स्क्रॉल करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है नेटवर्क का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है, यानी एरो का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्या सेलेक्ट करना मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको थर्ड नंबर और सेकेंड नंबर को आपको अनटिक कर देना है और फर्स्ट नंबर का जो आपको ऑप्शन मिलता है यूट्यूब सर्च रिजल्ट, आपको इसी को सेलेक्ट कर रहने देना है। यानी दोस्तों यहाँ पे आपने जो फर्स्ट सेलेक्ट किया है इसका क्या मतलब मैं ये भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर यहाँ पे कोई भी YouTube पे आपके टॉपिक से रिलेटेड अगर यहाँ पे कोई भी वीडियो सर्च करेगा तो सबसे ऊपर में आपका जो वीडियो है यहाँ पे सजेस्ट कर देगा, गूगल एडवर्ड की मदद से वहाँ पे सजेस्ट हो जाएगा। उसके कारण से यहाँ पे आपके वीडियोस पे व्यूज आएगा। तो यहाँ पे आपको इसी को सेलेक्ट करना है, ये बहुत ही अच्छा होता है और ये सस्ता भी होता है, इसलिए इसको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लोकेशन का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेज पे वीडियोस बनाते हैं तो यहाँ पे आप अलग-अलग कंट्री को सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप हिंदी में वीडियोस बनाते हैं तो दोस्तों जितना भी हिंदी वाला यहाँ पे कंट्री होगा आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप अलग-अलग कंट्रीज़ को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको इंटर अनदर लोकेशन का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक करके आप अलग कंट्री को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से इंडिया को ही सेलेक्ट रहने देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं लैंग्वेज। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यहाँ पे हिंदी में बनाते हैं तो यहाँ पे आप हिंदी रहने देना है। अगर आप कोई और लैंग्वेज पे वीडियोस बनाते हैं तो यहाँ पे आप कोई भी और लैंग्वेज को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से ऑल लैंग्वेज यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट है तो मैं इसी को रहने देता हूँ, यहाँ पे कुछ भी नहीं करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फिर से आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ जूम करके। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये जो दोनों ऑप्शन मिल रहा है इसको आपको कुछ भी नहीं करना, ऊपर आपको स्क्रॉल कर देना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलता है क्रिएट योर एड ग्रुप और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है एड ग्रुप नेम। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप फिर से अपने वीडियो का टाइटल ही पेस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से फिर से अपने वीडियो का टाइटल पेस्ट कर देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, तो इसके सामने आपको एक एरो मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और आप अपने चैनल के अंदर देख सकते हैं कि आपका जो वीडियोज देखता है कौन से एज ग्रुप का देखता है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा यहाँ पे मेरे चैनल पे जितना भी वीडियोज़ में व्यूज़ आता है, सारा जो व्यूज़ आता है वो आता है 18 टू 24, उसके बाद 25 टू 34, इतना को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों बाकी को मैं अनटिक कर देता हूँ। और इसी तरीके से आप अपने चैनल का एनालिटिक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। और यहाँ पे आप एज ग्रुप को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों फिर से यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है ऑडियंस का, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑडियंस का ऑप्शन मिलता है और इसके सामने भी आपको एरो मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे सेलेक्ट कर पाएंगे कि आपका जो यहाँ पे वीडियो है कौन से कैटेगरी का है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से सोशल मीडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारा यहाँ पे कैटेगरी मिल जाता है। अगर यहाँ पे आपका जो कैटेगरी, आपके वीडियो का जो कैटेगरी अगर नहीं मिल रहा है तो दोस्तों आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर यहाँ पे मिल जा रहा है तो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है कीवर्ड्स का। जी हाँ दोस्तों, और ये जो है यहाँ पे आपको कीवर्ड जरूर एंटर करना है। अगर आप यहाँ पे कीवर्ड ज़्यादा से ज़्यादा एंटर करेंगे, ऐड करेंगे, तो आपका जो वीडियो अगर कोई भी यूट्यूब पे उस कीवर्ड को अगर सर्च करेगा तो आपका जो वीडियो है सबसे टॉप पे यहाँ पे आएगा गूगल एडवर्ड की मदद से और उस पर व्यूज़ आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा सर्च करके यहाँ पे आपको कीवर्ड को ऐड करना है ताकि आपका जो वीडियो कैंपेन है इस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आ पाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ से कोई भी अभी एक दो कीवर्ड को ऐड करके दिखा देता हूँ, नहीं तो ये जो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगर यहाँ पे कोई भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे कीवर्ड ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों जो मेरा यहाँ पे जो वीडियो मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, यानी कैंपेन जो मैं क्रिएट कर रहा हूँ, इसका जो वीडियो का टाइटल है ये है Canon two hundred D mark two D S L R camera का अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों मैं यहाँ से वही एंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे कीवर्ड ऐड कर सकते हैं। और अगर मैं यहाँ पे चाहूँ तो यहाँ पे बहुत सारा आपको यहाँ पे कीवर्ड एंटर करना है, जैसे कि यहाँ पे Canon two hundred D mark two unboxing review, video quality, Canon two hundred D mark two image quality, Canon two hundred D mark two India price, इस तरीके से आपको बहुत सारा कीवर्ड एंटर कर लेना है। आपका वीडियो जिस भी टॉपिक पे होगा उस टॉपिक से रिलेटेड आपको बहुत सारा यहाँ पे कीवर्ड एंटर कर लेना है। तो दोस्तों मैं इसको भी ऊपर स्क्रॉल कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है टॉपिक का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं यहाँ पे फिर से आप यहाँ पे टॉपिक आपका किस टॉपिक पे यहाँ पे वीडियो है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा ये जो वीडियो है यहाँ पे गैजेट से रिलेटेड है, क्योंकि इसमें मैंने कैमरा का अनबॉक्सिंग किया था। तो दोस्तों मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ गैजेट्स एंड पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक्स, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसी तरीके से सर्च करके आप अपने वीडियो का टॉपिक यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं इसको भी ऊपर स्क्रॉल कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है प्लेसमेंट। और दोस्तों ये जो आपको ऑप्शन मिलता है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर दोस्तों मान लीजिए कि मैं यहाँ पे यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपका जो ऐड है कहाँ पे दिखाया जाएगा, यानी क्या सर्च करेगा कोई यूट्यूब पे तो आपका वीडियो आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पे कोई भी चैनल को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे कोई भी पर्टिकुलर वीडियो पे सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप वो भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा कैटेगरी जो है इस पे यहाँ पे मनोज डे का चैनल बहुत बड़ा है, उसके बाद technical Yogi, my smart support, इस तरीके से बहुत बड़ा बड़ा चैनल है जिसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप कुछ इस तरीके से सर्च कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है यूट्यूब चैनल्स और यहाँ पे यूट्यूब वीडियोज़। तो यहाँ पे मैं चैनल्स को सेलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे चैनल आ गया, मनोज दे का चैनल आ चुका है, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप और भी चैनल को यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से टेक्निकल योगी को भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फिर से आपको YouTube channels के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्निकल योगी चैनल आ चुका है, मैं इनको भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप बहुत सारा चैनल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यूट्यूब वीडियोज़, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि ये जो वीडियो कोई अगर इस वीडियो को सर्च करेगा तो वहाँ पे अगर मेरा ऐड दिखाया जाए तो यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से सेलेक्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से तीन वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे ज़्यादा वीडियो सेलेक्ट नहीं करता हूँ। अगर आप यहाँ पे ज़्यादा वीडियो सेलेक्ट करना चाहें तो ज़्यादा भी वीडियो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं इसको भी यहाँ पे क्लोज कर लेता हूँ। उसके बाद आपको आगे क्या करना है वो भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाता है बिडिंग। यानी दोस्तों इसका क्या मतलब है मैं थोड़ा सा आप लोग को एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आप लोग को भी समझ में आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम कॉस्ट पर व्यू, यानी आप एक व्यू का कितना पैसा देना चाहते हैं गूगल एडवर्ड में, यहाँ पे पूछ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट में सेलेक्ट करना है ट्वेंटी पैसा, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बीस पैसा सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके ऐड पे बहुत ज़्यादा व्यूज़ आता है तो यहाँ पे आप पंद्रह पैसा या फिर दस पैसा भी कर सकते हैं, या फिर अगर यहाँ पे बहुत ही कम व्यूज़ आता है तो यहाँ पे आप बीस पैसे से पच्चीस पैसा भी बढ़ा सकते हैं, ये बाद में आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे आप जो भी वीडियो यहाँ पे प्रमोट करना चाहते हैं यहाँ पे आपको यूआरएल पेस्ट करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ से अपने वीडियो का लिंक कॉपी कर लिया है और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो वीडियो है यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे स्किपेबल एड पे सेलेक्ट है या फिर वीडियो डिस्कवरी एड पे सेलेक्ट है, यहाँ पे आपको पूरे ध्यान से देख लेना है। अगर यहाँ पे कोई भी ऊपर में या फिर नीचे पे सेलेक्ट है तो दोस्तों यहाँ पे आपको सेकेंड ऑप्शन जो वीडियो डिस्कवरी एड है इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है हेडलाइन। तो दोस्तों यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ से कैनन कैमरा ही दे देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कैनन कैमरा दिया। उसके बाद दोस्तों सेकंड में भी आपको यहाँ पे कुछ भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो मैं फिर से वही दे देता हूँ कैनन कैमरा।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थर्ड ऑप्शन मिल जाता है डिस्क्रिप्शन नंबर टू। तो दोस्तों मैं यहाँ से Canon 200D mark two add कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे आपको अपने वीडियो का पूरा टाइटल ऐड कर देना है, यहाँ पे आप कुछ भी थोड़ा सा भी ऐड करेंगे तो भी यहाँ पे काम बन जाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ से अपने कैमरे का मॉडल नंबर ऐड कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट कैंपेन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नया इंटरफेस आ जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका अगर यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम होगा तो वहाँ पे रेड लाइन हो जाएगा और यहाँ पे आप कुछ नए इंटरफेस में नहीं आ पाएंगे। और अगर वहाँ पे सब कुछ सही होता है तो आप यहाँ पे नए इंटरफेस में आ जाएंगे, कुछ इस तरीके के इंटरफेस में आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू कैंपेन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो कैंपेन है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐड हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिजिबल भी लिख दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप जब पूरा काम यहाँ पे कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको 24 से बहत्तर घंटे तक वेट करना है। अगर यहाँ पे आपके कैंपेन पे यहाँ पे व्यूज और इंप्रेशन आना स्टार्ट हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर यहाँ पे ऐड या फिर इंप्रेशन नहीं आता है तो दोस्तों यहाँ पे आपने जो वीड यहाँ पे सेलेक्ट किया था यानी कॉस्ट पर व्यू यहाँ पे आपने सेलेक्ट किया था, इसको आपको यहाँ पे चेंज कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वेट करना है और आपका जो वीडियो कैंपेन है यहाँ पे रन होने लगेगा, इस पे इंप्रेशन और व्यूज़ भी आना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप google AdWords को यूज़ करके अपने वीडियो को प्रमोट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है, आपके मन में कोई भी सवाल रह गया होगा तो दोस्तों आप नीचे कॉमेंट करके ज़रूर पूछ लें, मैं आपके सारे डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही था। और दोस्तों मैंने आपको जैसा कि वीडियो के फर्स्ट में बताया कि अगर आप google AdWords को यूज करके अपने चैनल का 4000 आवर का जो वॉच टाइम इसको पूरा करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको नीचे कमेंट करके जरूर बताना है। तो दोस्तों दोबारा मिलता हूँ इसी तरह के इंटरेस्टिंग और एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।